ITTEHAD NEWS को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, लाइक कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ITTEHAD NEWS और I N N seven में आप सभी का खैर मकदम है। अभी अभी हमने ७४वां यौम आज़ादी का जश्न मनाया। प्रधानमंत्री यानी वज़ीर आज़म ने हमेशा की तरह बयानबाजी फरमाई। इसी जश्न आज़ादी के मौके पर एक जायज़ा इस बात का भी ज़रूरी है कि जो आज़ादी हमने अंग्रेज़ों से ली और गुलामी की ज़ंजीरों को तोड़कर मुल्क को आज़ाद किया, क्या वाकई में सही मायनों में वही आज़ादी है जिसके लिए सभी धर्म मजहब के कायदों ने अपना खून अपने जिस्म का जर्रा जर्रा निछावर कर जिस्म का जर्रा जर्रा निछावर किया? पर अगर हकीकत में देखा जाए तो यह वो आज़ादी नहीं है जिसका ख्वाब हमारे असलाफ बुजुर्गों ने देखा था। कहीं तो ऐसा लगता है कि आज़ादी के मायने समझने में आज के कायद कासिर हैं या फिर एक साजिश का हिस्सा बनते जा रहे हैं। किस मुनज़्ज़म साजिश के तहत देश को लोकतंत्र को ख़त्म किया जा रहा है, इसका सिर्फ अंदाज़ा ही लगाया जा सकता है। वैसे तो मुख्य धारा यानी कि मेन स्ट्रीम की जो मीडिया पहले ही मरकजी हुकूमत के हाथों बिकी हुई है, सुबह से शाम तक किसी धर्म विशेष के खिलाफ जहर उगलना यही बहस डिबेट का मौजू हुआ करता है और आज भी जारी है। अब तो सोशल मीडिया पर भी इन संघी विचारधारा ने कब्जा कर लिया। वाज़ेह रहे कि इसी मरकजी हुकूमत की शय है यह, ऐसे ही नहीं बल्कि विदेशी मीडिया ने इसकी पोल खोली है। अगर कनाडा की शहरियत लेकर भाजपा की या प्रधानमंत्री की हिमायत करता है तो उसे बड़ा देशभक्त माना जाता है, तमगा दिया जाता है। और अगर भारत का ऐसा शख्स जिस अभिनेता ने जिसने अपने उसूलों पर चलकर फिल्मी दुनिया को नई ऊंचाई बख्शने पर मदद की हो, अगर किसी तुर्की सदर की अहलिया से गुफ्तगू करता है तो देशद्रोही बन जाता है। फिर शुरू होता है टीवी पर घिनौना खेल, बहस किसी धर्म विशेष को इसी बहाने से निशाना बनाने का काम जारी होता। अब इस देश में यही काम रह गए। हम सभी जानते हैं कि पूरा देश कोरोना महामारी की चपेट में आ चुका है। बेरोजगारी, महंगाई कोई मायने नहीं रखती। आज अगर देश के लिए जरूरी है तो वो आमिर खान तुर्की क्यों चला गया? और वैसे भी पिछले छह सालों में सिवाय अमेरिका के किस देश में कूटनीतिक तौर पर हमने कामयाबी हासिल की है बताइए? जब से मरकज में मोदी हुकूमत आई है हमने अक्सर देशों से दुश्मनी ही तो ली है और आज तक किसी भी बाहरी मुल्क ने भारत में इतना बड़ा निवेश यानी इन्वेस्टमेंट भी नहीं किया है जिससे भारत में रोजगार हासिल हो सके।
किसी बाहरी मुल्क ने फैक्ट्रियां नहीं खोली जिससे मजदूरों को दो वक्त की रोटी मिल सके। सिर्फ नफरत का बाजार भारत में गर्म होता दिखाई और इसी की चलती तेजी में है। अवाम भी सवाल पूछना नहीं चाहती क्योंकि इन्हें ऐसा लगता है कि इन्हें कोई मसीहा मिल गया है और यही बात जहन में डालने के लिए सुबह शाम मीडिया कोशिश कर रही। अब तो सुप्रीम कोर्ट भी मरकजी हुकूमत के दबाव में फैसले लेने का इल्ज़ाम बारहा लगाया जा रहा है। ऐसा कई रिटायर्ड जजों का भी कहना है। पीएम केयर फंड हजारों लाखों करोड़ जमा हुए हैं पर इसका हिसाब कोई नहीं पूछ सकता और जो लोग भारत की जनता का पैसा लेकर भाग जाते हैं इन पर भी सवाल नहीं किया जा सकता। अगर कोई पूछे भी तो इसे पाकिस्तानी कैसे करार दिया जाए या देश विरोधी कैसे बनाया जाए, इसके लिए भाजपा का IT cell और गोदी मीडिया हमेशा तैयार रहती है। जब अमेरिकी अखबार वॉल स्ट्रीट जर्नल ने अखबार में अहम खबर के तौर पर भारत के इख्तदार पजीर भाजपा कैसे फेसबुक पर अपना कब्जा जमा कर आरएसएस की विचारधारा के जरिए हिंदुत्व के एजेंडे की मदद कर रही है बताया और इसे जब कांग्रेस सदर राहुल गांधी ने अपने बयान में बताया तो इस पर चारों तरफ से हमला किया गया। आज भी हर लिहाज से तमाम महकमाओं पर इन्हीं संघी विचारधाराओं का कब्जा होने की बात कही जा रही है और अगर कोई सत्ता से सवाल पूछता है तो इन्हें चैनल से निकाल दिया जाता है। अभिसार शर्मा, पुण्य प्रसून वाजपेयी, आरफा खानम शेरवानी, विनोद दुआ, आशुतोष जैसे कई पत्रकार लोकतंत्र को बचाने के लिए आगे आते हैं और हुकूमत से सत्ता से सवाल करते हैं तो इन्हें धमकी दी जाती है। इनके घर वालों को, इनके घर के खवातीन को ट्रोल किया जाता है। क्या यही आज़ादी है? क्या इसीलिए हमारे बुजुर्गों ने अपनी कुर्बानियां पेश की थी? एक पत्रकार सत्ता से सवाल करता है तो इसे जिंदगी मौत की लड़ाई लड़नी पड़ती है। अगर इसी को आज़ादी समझकर यौम आज़ादी का जश्न मनाया जा रहा है तो माफ करना महज एक धोखा है। आज न्यूज़ चैनल के स्टूडियो कत्लगाह बनते जा रहे हैं। किसी तरह हर मामले को हिंदू मुस्लिम का रंग देकर मजहबी तशद्दुद फैलाना इसी एक एजेंडे के तौर पर चैनलों को चलाया जा रहा है। भाजपा का आधा काम ही न्यूज चैनल करते रहते हैं। न्यूज एंकर, भाजपा प्रवक्ता, संघी प्रचारक, बिकाऊ सियासी माहिरीन के साथ सत्ता से सवाल करने वालों को जहनी तौर पर इतना दबाव डाला जाता है कि इसका कत्ल कर दिया जाता है। संबित पात्रा, प्रेम शुक्ला, राम माधव, कैलाश विजयवर्गीय, अनंत कुमार हेगड़े जैसे निहायत जहरीले बयानात देने वालों पर आखिर कार्रवाई क्यों नहीं की जाती? आज कांग्रेस प्रवक्ता राजीव त्यागी के लिए संबित पात्रा जिम्मेदार होने की बात कही जा रही है तो इस पर मौत के लिए उकसाने की दफा लगाकर कार्रवाई क्यों नहीं की जाती? और ऐसा लग रहा है कि अब कोई कार्रवाई किसी पर होगी ही नहीं, या तो डिबेट में बुलाकर मारा जाएगा, नहीं तो गौरी लंकेश जैसा घर में घुस कर मारा जाएगा। यकीनन देश बहुत ही मुश्किल दौर से गुजरा है। देश के वजीर आजम के पास सिवाय बयानबाजी के कुछ नहीं। ऐसा नहीं कि जिस कदर नफरत का जहर किसी धर्म विशेष के खिलाफ बोला जा रहा है, प्रधानमंत्री को इसका इल्म नहीं है, इन्हें सब पता है, पर खामोश हिमायत हासिल है। लिहाजा सभी धर्मनिरपेक्ष पार्टियों को, देश के हर फर्द को अगर डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर के संविधान आइन को, इस जमहूरियत को बचाना है तो फिर से गंगा जमुनी तहजीब को आम करना है तो एक जंग मजहबी फिरका परस्तों के खिलाफ लड़नी होगी, वरना देश का मुस्तकबिल यकीनन अंधेरे में चला जाएगा और हम कुछ नहीं कर पाएंगे। ITTEHAD NEWS देखने के लिए शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।